और हमारे नए नए वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल cg pranjal 36 को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और कमेंट करें। नमस्कार, जय हिंद, जय जोहार, जय छत्तीसगढ़। आशा करते हैं दोस्तों आप सभी भी स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अपने जीवन का आनंद ले रहे होंगे। आज की इस कड़ी में हम फिर आपके लिए एक और नए औषधीय पौधे के बारे में जानकारी लेकर आए हैं, जिसे संस्कृत में कुकुरौंदर और हिंदी में kukraundha कहते हैं और हम लोग छत्तीसगढ़ी में अपनी भाषा में कुकुरमुत्ता kukraundha कहते हैं। गुजराती में कोलाहार, कोकारुंडा, बंगाली में बुराकुष्टी, नेपाली में भृंगी और कुकुरबंडा कहते हैं। इस प्रकार हर एक भाषा में इसके और अनेक अनेक नाम लिए जाते हैं। और इसके औषधीय गुण धर्म की बात की जाए तो kukraundha ज्वर, मुख रोग, रक्त दोष, शूल, प्रदाह और कफनाशी होता है। इसका मूल स्तंभनकारी होता है। kukraundha का स्वरस स्तंभक, मूत्रल, ज्वर और कृमिहीनता होता है। इस प्रकार से kukraundha अनेक प्रकार के रोगों में इसका उपयोग किया जाता है। इसका पत्र का तेल जीवाणु रोधी, कवक रोधी और विसूचिका नाशक होता है। अब ज़्यादा समय न लेते हुए इस आयुर्वेदिक चमत्कारी jadi buti के बारे में आपको धीरे से सभी चीज़ हम बतलाते हैं। सबसे पहला इसका प्रयोग है सिर रोग के लिए, पलित रोग के लिए। kukraundha के एक भाग पत्र का स्वरस को चार भाग पानी मिलाकर क्वाथ बनाकर सिर धोने से पलित रोग दूर होता है। नेत्र विकारों में अगर किसी का आँखों में जाल आ गया हो, नेत्र फूली हो या लालिमा हो, तो kukraundha के पत्र के स्वरस को फिटकिरी के साथ घिसकर अंजन करने से नेत्र का जाल, नेत्र का फूलना, नेत्र की लालिमा, सिलौनी बिलौनी सभी रोग दूर हो जाते हैं।
और मुख रोग में kukraundha के ताज़े मूल को लेकर मुख में चबाकर थूकने से मुख में होने वाला छाला मुख शोध से दूर हो जाता है। वक्ष रोग में पाँच मिलीलीटर kukraundha स्वरस को समभाग शहद मिलाकर खिलाने से कफज विकारों खांसी में बहुत अत्यधिक फायदा देखने को मिलता है। उसके बाद उदर रोग में बात किया जाए तो kukraundha कृमि रोग में बहुत ही असरकारी औषधि है। पाँच मिलीग्राम kukraundha पत्र के स्वरस को सेवन करने से उदर के कृमि का नाश होता है। विसूचिका, जिसे हम दस्त के नाम से जानते हैं, और अतिसार, उदर कृमि और ग्रहणी विकार में एक से दो ग्राम kukraundha के मूल चूर्ण को काली मिर्च चूर्ण मिलाकर सेवन करने से विसूचिका, अतिसार और उदर कृमि में भी लाभ होता है। इसके अलावा kukraundha बवासीर के लिए एक बहुत रामबाण इलाज है। यदि किसी को खूनी बवासीर या बादी बवासीर हो तो kukraundha के पत्र का स्वरस को बालकों को गुदा में लगाने से यदि उन्हें कृमि या चुन्ना हो तो यह दूर हो जाता है। और बवासीर के लिए kukraundha के पत्ते को पीसकर अर्श के मस्से पे लगाने पर अर्श के खूनी बवासीर के जो मस्से हैं वो झड़ने लगते हैं। रक्तार्श में खूनी बवासीर में kukraundha के पत्र के स्वरस को काली मिर्च के चूर्ण के साथ मिलाकर सेवन करने से रक्तार्श खूनी बवासीर दूर हो जाता है। मूत्रघात में किडनी की बीमारी में अगर पाँच मिलीग्राम kukraundha के स्वरस को सेवन करने से इस मूत्रघात की रोग, मूत्र संबंधित सभी प्रकार के रोग दूर हो जाते हैं। और संधिवात रोग में अगर किसी के जोड़ जोड़ में अगर दर्द हो, कहीं पर भी दर्द हो शरीर में, तो kukraundha के पत्रों को पीस कर अगर लेप कर दिया जाए तो संधिवात, गठिया का दर्द भी दूर हो जाता है। उसके अलावा त्वचा रोग में यदि कहीं पर संक्रमण रोग हो या कहीं पर घाव हो या कहीं पर कट गया हो, फोड़े फुंसी हो या कुष्ठ रोग हो, दांत खाज हो, तो kukraundha के पत्र के समभाग उसके रस निकाल कर उसको तेल बनाकर उसमें भीमसेनी कपूर और नारियल का तेल मिलाकर इसको लगाने से किसी भी प्रकार का फोड़ा, फुंसी, कुष्ठ रोग या फिर शुगर संबंधित घाव अगर हो जो कभी ना भरता हो, वो भी ठीक हो जाता है। और फिर शरीर के सभी रोगों में जैसे अगर बुख, बुखार हो, ज्वर हो तो kukraundha के पत्र के स्वरस को दो दो बूंद कान में डालने से ठंड देकर आने वाले ज्वर का शमन होता है। यह रक्त स्तंभनकारी भी होता है। kukraundha के पाँच से दस मिलीलीटर के मात्रा में स्वरस और समभाग शहद मिलाकर खिलाने से रक्तपित्त, रक्त अतिसार, रक्तार्श और महिलाओं में होने वाला रक्त प्रदर में निकलने वाला रक्त शीघ्र ही स्तंभित हो जाता है। इसी प्रकार से आज की इस जानकारी को हम यहीं समाप्त करते हैं और हमारे नए नए वीडियो देखने के लिए, नए नए jadi buti के बारे में जानने के लिए हमारे चैनल cg pranjal 36 को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने प्रियजनों को शेयर करें ताकि वो भी अपनी बीमारी से निजात पा सके। धन्यवाद।